Hello everyone, welcome back to my channel GS question paper. GS question paper में आज हम लोग साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस। इसमें आपको बताते चले कि जितने भी चारों ऑप्शन दिए गए हैं इसके भी बारे में बात करते हुए चलेंगे और साथ ही साथ दो टॉपिक इसमें कवर किया गया है। पहला जो ह्यूमन में बीमारियां होती हैं उन बीमारियों के कारण और निदान से रिलेटेड क्वेश्चंस है। दूसरा टॉपिक है जो मतलब बहुत कम जगह पे अवेलेबल होता है लेकिन एग्जाम्स में ज़रूर पूछा जाता है कि जैसे साइंटिफिक नाम पूछे जाते हैं, आप लोगों को पता ही होगा कुछ के नाम, लेकिन यहाँ पर बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसके नाम आप लोगों को शायद नहीं पता हो, यहाँ पे उन सभी को शामिल किया गया है। तो ये टॉपिक वाइज है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन ईजी से हम लोग स्टार्ट करते हैं। कौन सा विटामिन जो है वो थक्के के लिए, रक्त के थक्के के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम को सक्रिय करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, vitamin K, vitamin D, vitamin B one या फिर सी। इनका नाम भी पूछता है, वैज्ञानिक नाम क्या है, या फिर विटामिन के को क्या बोलते हैं या विटामिन सी को क्या बोलते हैं और इनसे होने वाले रोग, इन सभी के बारे में हम लोग देखेंगे इसी वीडियो में। चलिए, इसका राइट आंसर होगा, आप लोगों को पता ही होगा, विटामिन के होता है जो कि रक्त के थक्के जमने के लिए एक ज़रूरी तत्व होता है। यहाँ पर इसका डिटेल देखते हैं बाकी विटामिन के बारे में भी। विटामिन के, इसको फाइक्लोकिनोन भी बोलते हैं। रक्त के थक्के जमने के लिए आवश्यक प्रोटीन और कैल्शियम को ये सक्रिय करता है। विटामिन बी वन की बात करें तो इसे थायमिन बोलते हैं और इसकी कमी से होने वाला रोग जो है वो बेरी बेरी है, विटामिन बी वन की कमी से। विटामिन डी की बात करें तो इसको कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं और इससे होने वाला रोग रिकेट्स कहलाता है, जिससे क्या होता है कि शरीर की जो हड्डियाँ होती हैं वो नरम पड़ जाती हैं। विटामिन सी की बात करें तो इसको एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं और इसकी कमी से होने वाला जो रोग है वो है स्कर्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन मनुष्यों में बौनेपन के लिए जिम्मेदार है? अग्नाशय है, थायरोक्सिन है, एड्रीनेलिन है और पीयूषिका यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड। अब इसमें से जो राइट आंसर है आप लोग गेस करते रहिएगा। राइट आंसर क्या है इसका? सी ऑप्शन, पीयूषिका यहाँ पर जो दिया हुआ है ये इसका राइट आंसर है सी। आइए इसका डिटेल भी हम लोग देखते चलते हैं। मनुष्यों में बौनेपन के लिए पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है वो जिम्मेदार होता है। पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पर होती है? तो मस्तिष्क के आधार पर एक छोटी सी मटर के आकार की ग्रंथि है जो कि शरीर के महत्वपूर्ण कार्यों, विकास और यौन विकास को विनियमित करने में प्रमुख भूमिका निभाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव जो काला जार बीमारी है उसका कारण बनता है? लीशमेनिया है, प्रकृत कृमि है या स्केरिस है या फीता कृमि है। तो यहाँ पेट में होने वाले जितने भी कृमि हैं उनके बारे में बता रहे हैं बात। निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव कालाजार का कारण बनता है? चारों ऑप्शन में से आप लोग राइट आंसर को गेस करिएगा। इसका जो राइट आंसर होगा ए ऑप्शन होगा लीशमेनिया। यहाँ पर लीशमेनिया जो है वो कालाजार का कारण बनता है। आइए इसका डिटेल देखते हैं। लीशमेनिया जो है वो एक कोशिकीय जीव है जो कालाजार का कारण बनता है और यह एक मानव रक्त परजीवी है। कहाँ पर रहता है? तो ये आपके शरीर के अंदर ही रहता है और आंत के लीशमेनियासिस के लिए ये जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है? क्वाशियोरकोर है, स्कर्वी है, रिकेट्स और बेरी बेरी। इन सारे बीमारियों से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं कि स्कर्वी किस कमी से होता है, रिकेट्स किस कमी से होता है, बेरी बेरी या फिर क्वाशियोरकर किस किस कमी से होता है। तो प्रोटीन की कमी से होने वाला अगर जो रोग की बात करें तो ए ऑप्शन हम लोगों का जो है वो राइट आंसर होगा। आइए इसका डिटेल देखते हैं। क्वाशियोरकोर जो है रोग हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी से होता है। स्कर्वी रोग की बात करें तो पर्याप्त विटामिन सी न मिलने के कारण होता है। रिकेट्स किसकी कमी से होता है तो विटामिन डी की कमी से होता है। और बेरी बेरी जो विटामिन बी वन है उसकी शरीर में पर्याप्त अगर जो मात्रा में ना मिले और कमी हो जाए तो थायमिन की कमी से या विटामिन बी वन की कमी से ये रोग होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके कारण काला आजारी होता है? ये दो बार पूछा गया है, लेकिन वहाँ पर आपको बता दिया गया था कि किसके कारण, फीता कृमि या फिर लीशमेनिया या फिर किस कारण से है गोल कृमि। लेकिन यहाँ पर ये ना पूछ करके ऑप्शन में दिया गया था प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस या फिर कवक। ये काला आजारी किस कारण होता है? प्रोटोजोआ है, बैक्टीरिया है, वायरस है या फिर कवक। राइट आंसर इसका देखते हैं तो फिफ्थ का जो राइट आंसर होगा वो होगा ये जो आ, काला आजारी यानी कि लीशमेनिया है ये एक प्रोटोजोआ है। ए ऑप्शन यहाँ पर जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं इसका डिटेल। काला आजार एक धीमी गति से बढ़ने वाला स्वदेशी बीमारी है जो कि लीशमेनिया जीन के प्रोटोजोआ परजीवी के कारण होती है। भारत में लीशमेनिया डोनोवन एकमात्र परजीवी है जो इस बीमारी का कारण बनता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से नहीं होता है? चिकन पॉक्स, इन्फ्लुएंजा, खसरा या फिर क्षय रोग। इन चारों में से आप लोग राइट आंसर गेस करिएगा। तो यहाँ पे वायरस के कारण, वायरस यानी कि विषाणु और जीवाणु बैक्टीरिया आप लोगों को पता ही होगा, तो यहाँ वायरस या विषाणुओं के द्वारा नहीं होता है। तो ये है आपका क्षय रोग। क्षय रोग किसके कारण होता है? ये बैक्टीरिया के कारण होता है, वायरस से नहीं होता है। आइए इन सारे के सारे बीमारियों का हम लोग डिटेल देखते हैं। क्षय रोग यानी कि टीबी की बात करें तो ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक एक जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया के द्वारा होता है। चिकन पॉक्स की बात करें तो ये अत्यधिक संक्रामक रोग है जो कि वैरिकोला या वैरिकाला लिखा हुआ है, जोस्टर वायरस के कारण होता है। खसरा की बात करें तो मोराबिली वायरस के कारण होता है। फ्लू यानी कि जब आपको बुखार होता है इसका है संक्रामक श्वसन रोग है जो कि इन्फ्लुएंजा वायरस के कारण होता है, जहाँ पे आपको बुखार के साथ साथ सर्दी जुकाम खांसी ये सारी शुरू होती है और इसके कारण नाक, गले और कभी-कभी फेफड़ों तक को संक्रमित कर सकता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दाद एक प्रकार की बीमारी है, विषाणु जनित है, जीवाणु जनित है या फफूंदी जनित है या फिर प्रोटोजोआ। यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, प्रोटोजोआ है, प्रियोन नहीं है, प्रोटोजोआ। विषाणु जनित, फफूंदी और प्रोटोजोआ के कारण। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा आप लोग गेस करिएगा। तो दाद एक प्रकार की बीमारी है जो कि फफूंद के द्वारा फैलता है। यहाँ पर हम लोगों का बी ऑप्शन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। आइए इसका भी डिटेल हम लोग देखते हैं। दाद जो है ट्राइकोफाइटन करके नाम है, एपिडर्मोफाइटॉन या फिर टीनिया के रूप में भी ये जाना जाता है। त्वचा का एक कवक संक्रमण है। दाद एक मिथ्या नाम है, मतलब इसका सही नाम नहीं है क्योंकि ये कीड़े के द्वारा नहीं फैलता, किसी जीवाणु या बैक्टीरिया के द्वारा नहीं फैलता है। ये एक कवक का संक्रमक संक्रामक रोग है। नेक्स्ट देखते हैं, एंटीबायोटिक दवाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। प्रतिजीवी दवाओं के दुष्प्रभाव में चेचक, फाइलेरिया, डिप्थीरिया हो सकते हैं। प्रतिजीवी यानी कि एंटीबायोटिक ठंड और फ्लू के खिलाफ प्रभावी नहीं है, या फिर प्रतिजीवी वायरस के खिलाफ प्रभावी नहीं है, या डी है जीवाणु रोगों के खिलाफ प्रतिजीवी प्रभावी नहीं है। इसका राइट आंसर आप लोग गेस करिएगा। एंटीबायोटिक दवाओं के बारे में बात हो रही है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन। जो एंटीबायोटिक दवाओं के दुष्प्रभाव में चेचक, फाइलेरिया और डिप्थीरिया हो सकते हैं। ऐसा कोई भी चीज़ नहीं देखा गया है कि अगर जो एंटीबायोटिक दवा है उसका अगर जो दुष्प्रभाव हो जाए तो लोगों में चेचक, फाइलेरिया या डिप्थीरिया हो सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर हम लोगों का जो है वो कथन मतलब आंसर राइट है, लेकिन यह कथन सही नहीं है। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा कि कभी-कभी पूछता है सही नहीं है या कौन सा कथन सही है, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। एंटीबायोटिक का उपयोग कब होता है? कुछ प्रकार के जीवाणु संक्रमण के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। वे बैक्टीरिया को मारकर उन्हें फैलने से रोकने का काम करते हैं। एंटीबायोटिक के प्रकार हैं, यहाँ पर प्रकार नाम दिया हुआ है, पेनिसिलिन है, सेफ्लोस्पारिन है, इस तरीके से कई दवाएं हैं जो कि एंटीबायोटिक में दिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, रक्त का थक्का न जमना किसकी कमी के कारण से होता है? ये रिपीटेड क्वेश्चन है। इसमें है विटामिन के। विटामिन के के कारण रक्त का थक्का न जमना है, मतलब ये है विटामिन के, ये इसका प्रमुख कारण है।
विटामिन के की जो कमी है वो महत्वपूर्ण है रक्त स्राव में, हड्डियों के खराब विकास में, ऑस्टियोपोरोसिस और हृदय रोग के बढ़ते जोखिमों में भी ये योगदान कर सकती है, यानी कि हृदय रोग को भी बढ़ा सकती है और जो हड्डियों का होता है, हड्डियों के विकास में बहुत सहायक होता है विटामिन के, और इसकी कमी से ऑस्टियोपोरोसिस नामक बीमारी भी हो सकती है। रिकेट्स की बात करें तो ये एक ऐसा विकार है जिसके कारण बच्चों की जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं और मुलायम हो जाती हैं। शरीर में विटामिन डी की कमी से कारण होता है। रतौंधी की बात करें तो ये विटामिन ए की कमी के कारण होता है और बेरी बेरी जो दिया था वो विटामिन बी की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? टिटनेस जीवाणुओं के द्वारा, टाइफाइड जीवाणुओं के द्वारा, खसरा जीवाणु और मलेरिया जीवाणु। इसमें से राइट आंसर आप लोग गेस करिएगा कौन सा सही होगा। तो निम्नलिखित में से जो सही सुमेलित नहीं है वो है आपका बी ऑप्शन, खसरा। खसरा यहाँ पर जीवाणु जो दिया हुआ है ये सही नहीं है। इसका डिटेल हम लोग देखते हैं। खसरा किससे होता है? ये एक वायरस से पैदा होता है। टिटनस जो है वो कोलोस्ट्रीडियम टेटानी नामक बैक्टीरिया के कारण होने वाला संक्रमक है। टाइफाइड की बात करें तो एक जीवाणु संक्रमण है जो कि तेज़ बुखार, दस्त और उल्टी हो सकता है और यह घातक भी हो सकता है अगर जो लोगों को डिहाइड्रेशन हो जाए या पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो जाए। बैक्टीरिया साल्मोनेला टाइफी के द्वारा होता है। मलेरिया की बात करें तो ये प्लाज्मोडियम परजीवी के कारण होता है जो कि संक्रमित मच्छर के काटने से फैलता है। इसमें से जो राइट आंसर है वो खसरा है। बाकी तो सभी किसी न किसी परजीवी या फिर आपके बैक्टीरिया के कारण होता है, लेकिन खसरा जो है वो वायरस के कारण यानी कि विषाणु के कारण होता है, ना कि जीवाणु के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बर्ड फ्लू का कारण क्या है? बर्ड फ्लू जो कि टाइम टाइम पे अक्सर हम लोगों को देखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं बर्ड फ्लू फैल गया, जिसके कारण मुर्गियाँ, मुर्गी पालक जो हैं उनको ज़्यादा संकट का सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पे है चार ऑप्शन दिए गए हैं। एच पी वी वायरस है, एनाफिलीज मच्छर है, सीसी मक्खी है, और सीसी मक्खी का जो हिंदी में ट्रांसलेशन बनता है वो तत्सेत्सी मक्खी यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन इंग्लिश में अगर जो आप पढ़ेंगे तो ये सीसी मक्खी है। N H five N one virus, इसमें से बर्ड फ्लू का जो कारण है वो आपका ए ऑप्शन है, N H five N one virus के कारण बर्ड फ्लू फैलता है। आइए बाकी सब के बारे में देख लेते हैं। N H five N one virus bird flu का कारण बनता है। मलेरिया जो जीन्स है वो है एनाफिलीज के मादा के मच्छरों के द्वारा ये मनुष्यों में फैलता है। ये अफ्रीकी ट्रेपोसोमोयासिस, जिसे स्लीपिंग सिकनेस भी कहा जाता है, ये प्रजाति के सूक्ष्म परजीवी जिसे सीसी फ्लाई कहते हैं। यहाँ पर स्पेलिंग आप लोग देख रहे होंगे, टसेट्सी फ्लाई लिखा हुआ है, लेकिन इसका उच्चारण जो है वो सीसी फ्लाई कहते हैं। सीसी फ्लाई के कारण होता है जिसमें स्लीपिंग सिकनेस हो जाता है। एच पी वी संक्रमण की बात करें तो ये एक वायरल संक्रमण है जो आमतौर पर त्वचा या श्लेष्मा झिल्ली के विकास का कारण बनता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यदि अनुपचारित किया जाता है तो एचआईवी किस बीमारी को जन्म दे सकता है? यहाँ पर जो फिल इन दिया हुआ है उसको आपको ब्लैंक्स दिया उसको फिल इन करना है। यदि अनुपचारित किया जाता है, मतलब अगर जो सही से उपचार नहीं किया जाता है तो एचआईवी किसको जन्म दे सकता है? ये एड्स को जन्म दे सकता है। डी ऑप्शन यहाँ पर जो है वो राइट आंसर है। यदि अनुपचारित छोड़ दिया जाता है तो एचआईवी जो है, एचआईवी का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ये एड्स का कारण बनता है। हेपेटाइटिस जो है वो यकृत की सूजन है। और प्लेग की बात करें तो ये एक ऐसी बीमारी है जो मनुष्यों या अन्य स्तनधारियों को प्रभावित करती है। यह जीवाणु यार्सिनिया पेस्टिस के कारण होता है। ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया है, तो इसको प्लेग किसके कारण फैलता है? तो यार्सिनिया पेस्टिस के कारण फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रदूषित हवा में निम्नलिखित में से कौन हे फीवर का कारण बनता है? ओजोन है, पराग है, कणिका तत्व है या कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है जिसके कारण हे फीवर होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा परागकण। परागकण के द्वारा हे फीवर हमको देखने को मिलता है। हे फीवर बाहरी या इंडोर एलर्जी से एलर्जी की प्रतिक्रिया के कारण होता है, जैसा कि पराग, धूल के कण या त्वचा के छोटे छोटे टुकड़े जो फैलते हैं, बिल्ली बिल्ली कुत्ते जो लोग पालते हैं उनके फर या पंखों वाले जानवरों के द्वारा बहाए गए लार के द्वारा ये फैलता है। थायरॉक्सिन के नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? जिंक है, आयरन है, आयोडीन है या फिर मैग्नीज है। इसमें से राइट आंसर आप लोग गेस करिएगा। तो थायरॉक्सिन, आपको पता होगा थायराइड ग्लैंड इसको स्रावित करता है और ये कहाँ पर होता है? हम लोग के गले में। और किस तत्व की कमी के कारण गले में जो घींघा होता है, आप लोग गेस कर ही लिए होंगे। यहाँ पर डी ऑप्शन होगा, आयोडीन हम लोगों का जो है वो राइट आंसर है। आयोडीन की कमी से थायरॉक्सिन के जो संश्लेषण है वो सही से नहीं हो पाता है। तो थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए जो आवश्यक तत्व है वो आयोडीन है। यहाँ पर आप लोग इसका डिटेल देख सकते हैं। आयोडीन की कमी से दुनिया में जो गंडमाला या घेंघा का सबसे आम कारण है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, बरगद के पेड़ का वास्तविक नाम क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं और इन चारों ऑप्शंस में जो नाम दिए गए हैं इन सभी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, चर्चा करेंगे इन सभी के बारे में, क्योंकि क्वेश्चंस बने हैं इन चारों से रिलेटेड। बरगद के पेड़ का जो वास्तविक नाम है इसका नाम है फाइकस बेंगालेसिस। यहाँ पर फिकस या फाइकस कहीं कहीं लिखा होगा, फाइकस बेंगालेसिस इसका बरगद का वास्तविक नाम है। बाकी चारों के बारे में देख लेते हैं। ओसिमम टेनुइफ्लोरम, ये तुलसी को बोलते हैं। बरगद के पेड़ का जो वास्तविक नाम है वो फाइकस बेंगालेसिस है। ये है मराकासा परिवार और रोसेला रोसेलेस के अंतर्गत आता है।
अजादिराक्टा इंडिका जिसको बोलते हैं, ये नीम को बोलते हैं। नीम इसको मार्गोसा भी बोलते हैं, निमिट्री या इंडियन लिलाक के नाम से भी इसको जाना जाता है वैज्ञानिक नाम को। फाइकस रिलीजियोसा, इसे बोधि वृक्ष या पीपल वृक्ष, पीपल वृक्ष को फाइकस, ये भी फाइकस है और ये भी फाइकस है, फिकस भी लिख करके आ सकता है, फिकस या फिर फाइकस रिलियो रिलीजियोसा, ये पीपल के वृक्ष का नाम है। ओसिमम टेनुइफ्लोरम, जिसे आमतौर पर हम लोग पवित्र तुलसी के रूप में जानते हैं और यह लैमियासी परिवार का एक सुगंधित बारहमासी पौधा होता है। तो यहाँ पे इसका आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेकर के रख सकते हैं और इस वीडियो का हम आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आप लोग टेलीग्राम चैनल पे भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामान्य घरेलू मक्खी का प्राणीशास्त्र संबंधी नाम क्या है, यानी कि यही वैज्ञानिक नाम पूछा गया है। ट्राइटिकम एटिवम है, होमोसेपियंस है, फनिया है या फिर मुस्का डोमेस्टिका। तो डोमेस्टिका यानी कि डोमेस्टिक आप लोग नाम देख रहे हैं, ये सारे के सारे नाम लैटिन भाषा पर रखे जाते हैं। तो सामान्य घरेलू मक्खी का जो साइंटिफिक नाम है वो है मुस्का डोमेस्टिका। अब लास्ट में हम लोग बाकी तीनों का भी देख ले चलते हैं। ट्राइटिकम एटिवम बोलते हैं, ये आपका गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है। कॉमन हाउस हाउस फ्लाई का यानी कि घरेलू मक्खी का जो है जूलॉजिकल नाम या वैज्ञानिक नाम उसका डोमेस्टिका है। गेहूं का वैज्ञानिक नाम ये कई बार पूछा हुआ है और आप वीडियो के लास्ट तक इसका वैज्ञानिक नाम रट जाने वाले हैं, क्योंकि आप देखेंगे ये कई बार आपको क्वेश्चन के ऑप्शंस में देखने को मिलेगा। टिटिकम या ट्राइटिकम एस्टिवम है, होमोसेपियंस हम लोग मनुष्य को बोलते हैं, और फेनिया ये एक जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि वुल्फ या भेड़ियों के एक झुंड को पैक बोलते हैं, तो उसी तरीके से मक्खियों का जो झुंड होता है लगभग 288 प्रजातियों का एक बहुत बड़ा जीनस है, मतलब इसके अंतर्गत फेनिया के अंतर्गत लगभग हम लोग 288 प्रजाति के मक्खियों को देखने को मिलता है, तो फेनिया इसको बोलते हैं। छुई मुई के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। छुई मुई यानी कि इंग्लिश में इसको बोलते हैं टच मी नॉट, मतलब मुझे मत छुओ। अब इस पौधे का वैज्ञानिक नाम हम लोग देखते हैं मिमोसा डाउन सैंडी है या मिमोसा। अब ये मिमोसा करके है, बाकी तीनों से आपको बता दें यहाँ पर सिर्फ आपको फंसाने के लिए नाम दिया गया है। इसका जो नाम है सही मिमोसा पुडिका, डी ऑप्शन हम लोगों का जो है वो राइट आंसर है। छुई मुई के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है, मिमोसा पुडिका। आइए इसका भी डिटेल हम लोग देख लेते हैं। टच मी नॉट यानी कि छुई मुई के पौधे का वैज्ञानिक नाम है मिमोसा पुडिका। यह बवासीर, पेचिश, साइनस, अनिद्रा, दस्त और कई प्रकार के विकारों में यह मदद करता है और घाव को भरने में भी ये लगाया जाता है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, गेहूं, आम गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या है? आम गेहूं के बारे में पूछा जा रहा है। बेसिका कैम्पेस्ट्रिस यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये आपका सरसों का नाम है, बेसिका कैम्पेस्ट्रिस। और टिटिकम एस्टिवम अभी ऊपर हम लोग पढ़ चुके हैं और आपको बता ही रहे हैं कि ये कई बार आपको देखने को मिलेगा, इस चीज़ को आप लोग रट लीजिएगा। हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस यानी कि गुड़हल का फूल आप लोग देखे होंगे ना, तो उसी का ये वैज्ञानिक नाम है। जिया मेजा, ये मकई को बोलते हैं, जहाँ पे भी मेज़ आए जिया मेज़ आप लोग जान ही लेंगे, ये मक्के का, मकई जो हम लोग खाते हैं उसका वैज्ञानिक नाम है। यहाँ पर इसका डिटेल दिया हुआ है और मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया है। आगे बढ़ते हैं। राना टिग्रीना, ये राजा नहीं है, मिसप्रिंट है। राना टिग्रीना किस जानवर का वैज्ञानिक नाम है? तेंदुआ, एशियाई मेढक, बाघ या फिर भेड़िया। तो ये हम लोग बचपन से ही पढ़ते आए हैं, राना टिग्रीना ये एशियाई मेढक का नाम है, एशियाई मेढक को बोलते हैं राना टिग्रीना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा हाँ, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे बाघ दिया है, भेड़िया दिया है, एशियाई मेढक और तेंदुआ। इन चारों का हम लोग देखते हैं डिटेल। राना टिग्रीना एशियाई मेढक, तेंदुआ को बोलते हैं पैपेरा पार्डस, टाइगर को है पैंथेरा टाइग्रिस है, वुल्फ का है कैनिस ल्यूपस, वैज्ञानिक नाम है ल्यूपस। जहाँ पे भी आए तो आप उसको वुल्फ या भेड़िया से ही इसको रिलेट करके चलिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस किस पौधे का वानस्पतिक नाम है? सरसों का क्या है आपको बताया ही मैंने, और अनाज है, मक्का है, जिया मेजा इसको बोलते हैं, जिया मेज़ या जिया मेज़ यहाँ पर लिखा हुआ है। और फील्ड सरसों का वानस्पतिक नाम है ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। अब यहाँ पे फील्ड सरसों क्यों लिखा हुआ आपको बता दें, सरसों दो तीन तरीके का, सफ़ेद होता है और एक काला सरसों होता है, पीला सरसों होता है, तो इस तरीके से इन सब का अलग-अलग नाम है, लेकिन सभी के आगे आपको ब्रेसिका या फिर कैम्पेस्ट्रिस लगा हुआ आएगा, तो आप लोग सरसों जान लेंगे। जिया मेज़ मकई या हम लोग भुट्टा बोलते हैं, मकई बोलते हैं, तो इसका कॉमन नाम है। ब्यूटिया मोनोस्पर्मा किस पौधे का वानस्पतिक नाम है जो भारतीय उपमहाद्वीप का मूल निवासी है? ये देख रहे हैं वैज्ञानिक नामों से रिलेटेड कितनी बार क्वेश्चन आए हैं और ऐसे क्वेश्चन जो आपको आमतौर पे पढ़ने को नहीं मिलता होगा। इसी के लिए बहुत ही मेहनत से ये वीडियो मैंने तैयार किया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। इसका ब्यूटिया मोनोस्पर्मा किस पौधे का वानस्पतिक नाम है जो भारतीय उपमहाद्वीप का मूल निवासी है? राइट आंसर जो होगा वो होगा इसमें ट्वेंटी वन का बी ऑप्शन पलाश, सॉरी पलाश, यहाँ पर पलाश के बारे में हो रहा है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। चलिए पलाश के बारे में आपको पता ही होगा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प भी है पलाश। पलाश का वास्तविक नाम ब्यूटिया मोनोस्पर्मा है। फिकस रिलियो रिलीजियोसा, सॉरी नाम थोड़ा सा वो टंग ट्विस्टर है। पीपल का नाम है और नीम का है अजादिराक्टा इंडिका। और अल्वीजिया लेवेक है शिरीष का पेड़। शिरीष का पेड़ लोग शो प्लांट के तौर पे भी लगाते हैं, लेकिन वृक्ष होता है ये शिरीष का वृक्ष। और कैरोलिस लीनियस के बारे में या कैरोलिस लीनियस या कार्ल लीनियस का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ये भी क्वेश्चन पूछता है। कार्ल लीनियस को वार्गिकी वर्गिकी या टैक्सोनॉमी का पिता कहा जाता है। इन्होंने ही जीवों का नामकरण का द्विनाम पद्धति विकसित किया था, जिसमें से एक जो नाम है वो आपका लैटिन भाषा का होगा और एक जो वहाँ का स्थानीय, जैसे हम लोग नीम बोलते हैं लेकिन इसका नाम नीम का है अजादिराक्टा इंडिका। पलाश का है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। ये सारे के सारे नाम लैटिन भाषा पे रखे जाते हैं और कार्ल लीनियस इसके जन्मदाता हैं। ये क्वेश्चन है तो सोचा आप लोगों को बता दें, आप लोग जरूर सॉल्व किए होंगे जीके-जीएस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, बिल्ली प्रजाति के सदस्यों को दिया जाने वाला सामान्य नाम क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन है, कैप्रिन है, बोवाइन है, कैनाइन है और फेलाइन है। तो जब भी आपको बोवाइन आए तो वो गाय से रिलेटेड है। कैनाइन है तो ये कैनाइन दांत आप लोग सुने होंगे, तो कुत्ते की जितनी भी प्रजातियां होती हैं उनको कैनाइन नाम दिया जाता है। राइट आंसर हम लोगों का ए ऑप्शन है, फेलाइन या फैलिन। कहीं कहीं आपको फेलाइन ना लिख करके फैलिन लिख करके आएगा तो भी, क्योंकि लैटिन भाषा को जब हम लोग हिंदी में लिखते हैं ना तो थोड़ा सा बोलने में अलग हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है। फेलाइन या फिर फैलिन करके आएगा तो आपका बिल्ली प्रजाति के सदस्यों को दिया जाने वाला नाम है। इसीलिए मैंने ऑप्शन में और उसमें दिया हुआ है तो अलग-अलग करके तो दोनों को शामिल किया है। बिल्ली परिवार के सदस्यों को दिया जाने वाला सामान्य नाम फेलिन या फेलाइन है। कैप्रिन बकरियों के समान रूप से संबंधित है। बकरी या बकरी से रिलेटेड जितने भी जंतु पाए जाते हैं उनको कैप्रिन बोलते हैं। कैनाइन जो है वो कुत्ते के परिवार से संबंधित है, बोवाइन गाय परिवार से संबंधित होता है। आम फल का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आम फल मतलब फल नहीं, आम का वैज्ञानिक नाम यहाँ पे पूछा जा रहा है। आम का जो है वो वैज्ञानिक नाम क्या है? चार ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। इन चारों में से जो ए ऑप्शन है मैंगीफेरा इंडिका, आम का वैज्ञानिक नाम है मैंगीफेरा इंडिका।
पायरस मालस यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन में, आप लोग देख रहे होंगे, एक स्टार्च युक्त कंद है तो वो सोलोमन से रिलेटेड होगा। बाकी सी ऑप्शन जो है वो आपका केले से रिलेटेड है। बी ऑप्शन जो है पायरस मालस है तो या मालस है, ये सेब से रिलेटेड है। मैंगीफेरा इंडिका ये आपका आम से रिलेटेड है। आम के फल का वैज्ञानिक नाम क्या है? यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे, कई बार पूछा हुआ है। ऊपर के ऑप्शन में अलग अलग वैज्ञानिक नामों को सम्मिलित किया है, लेकिन यहाँ पे मैंगीफेरा इंडिका जो कि ऑप्शन का आंसर है, सी ऑप्शन यहाँ पे हम लोग का राइट आंसर है सी। इसी का बिगाड़ करके तीन ऑप्शन बनाए गए हैं, तो तीन ऑप्शन इससे हम लोग को कोई मतलब नहीं है। सी ऑप्शन हम लोगों का यहाँ पर राइट आंसर है। मानव प्रजाति का सबसे शुरुआती सदस्य होमोसेपियंस का पता लगाया जा सकता है। कहाँ पर यह पता लगाया गया था? एशिया, अंटार्कटिका, उत्तरी अमेरिका या फिर अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर आप लोग गेस करिएगा। तो बोलते हैं ना कि मानव सभ्यता का पालना किसको बोलते हैं? अफ्रीका को बोलते हैं। तो डी ऑप्शन हम लोगों का राइट आंसर है। यहीं से मानव प्रजाति के जो सबसे शुरुआती सदस्य है उसकी खोज की गई थी, होमोसेपियंस की। यहाँ पर इसका डिटेल दिया हुआ है। यह बताया गया है लगभग दो मिलियन साल पहले अफ्रीका में पहले इंसान का उदय हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं, हरी मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है? ट्रिटिकम ब्यूटिवियम है, जिया मेज मेज है या जिया मेज मेयस लिखा हुआ है, पिसम सेटिवम या साइरस एरिटिनम एल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Cyrus arietinum L, L means Leguminosae से रिलेटेड होता है, ये आपका चने का है। हरी मटर का जो है वो पिसम सैटिवम है। यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो राइट आंसर है। आइए इसका डिटेल देखते हैं। कार्ल लीनियस या ऊपर आपने हम दिए हैं द्विनाम पद्धति के ये आविष्कारक माने जाते हैं, इन्होंने वैज्ञानिक नाम दिया है। हरी मटर का वैज्ञानिक नाम पिसम सैटिवम है और उदाहरण में पिसम जो है वो जीनस की बात करता है और सैटिवम जो है वो प्रजाति की बात करता है। मक्का का वैज्ञानिक नाम जियामेज है और गेहूं का जो है वो ट्रिटिकम एस्टिवम है। चना, इसका वानस्पतिक नाम है साइरस एरिटिनम एल, कुल है ये लेग्यूमिनेसी से, इसीलिए लास्ट में इसका नाम के आगे एल लगा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे अल्फाल्फा कहा जाता है? अल्फाल्फा एक हरी घास होती है जो कि बहुत ही पौष्टिक होती है। यहाँ पर ये बताया गया है मछली है, जीवाश्म है, मैमल है, मेमल नहीं है, मैमल है और सतीवा। चारों ऑप्शन में से राइट आंसर क्या होगा? तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। अल्फाल्फा कहा जाता है किसको? सतीवा को। ऑप्शन में दिया था, मुझे भी मतलब सच बताएं तो सतीवा का <laughs> मीनिंग नहीं पता था। ऑप्शन में सतीवा ही सही है। जीवाश्म तो ये अल्फाल्फा है नहीं, मछली भी नहीं है और ना ही ये मैमल है। मैमल यानी कि स्तनधारी, तो ये तो है नहीं। सतीवा को अल्फाल्फा के रूप में संबोधित किया जाता है। अल्फाल्फा मेडिकागो सैटिवा, जिसे ल्यूसर्न या पर्पल मेडिसिन या बारहमासी या तीन तिपतिया घास मटर परिवार फैबेसी का ये फलीदार पौधा कहा जाता है। अल्फाल्फा का नाम का प्रयोग जो है उत्तरी अमेरिका में किया जाता है और हिंदी में इन बीज बीजों को राजको कहते हैं। हिंदी में हम लोग राजको कहते हैं। एक और नाम है सतीवा और इसका जितना वैज्ञानिक नाम है वो है मेडिकागो सैटिवा। उसी को सैटिवा की जगह पे सतीवा हो गया है। इसे पर्पल मेडिसिन, बारहमासी, तीन पत्तिया घास या फिर तिपतिया घास या फिर मटर परिवार से इसे जोड़ा जाता है। भारत के राष्ट्रीय पक्षी भारतीय मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? इस सबको तो आपको पता ही होगा, सीधे सीधे आंसर बताते हैं। पाव क्रिस्टेटस। यहाँ पर बाकी हम लोग देख लेते हैं, चार नाम दिया है। नेलुम्बो न्यूसीफेरा गार्डन, ये किसको बोलते हैं? ये कमल को बोलते हैं। इसको भी आप लोग ध्यान रखिए क्योंकि भारत का जो है राजकीय पुष्प है वो नेलुम्बो न्यूसीफेरा गार्डन है, यानी कि कमल है। और पावो क्रिस्टेटस ये है आपका भारतीय मोर। इसे आगे देखते हैं, जो बी ऑप्शन दिया है प्रिसोपिस सिनेरिया, इसको किस नाम से जाना जाता है? शमी का पौधा। शमी को पौधे को हम लोग बोलते हैं प्रिसोपिस सिनेरिया। और लास्ट वैज्ञानिक नाम दिया है सी ऑप्शन में, हाँ, स्ट्रिगिफॉर्मेस। ये शिकार के पक्षियों का एक क्रम है जिसमें उल्लू शामिल होते हैं, यानी कि उल्लू को हम, उल्लू का जो वैज्ञानिक नाम है सीधे सीधे आपको बता दें तो स्ट्रिगी फोर्मेस के नाम से जाना जाता है। और इसी के साथ साथ उल्लू से ही रिलेटेड जितने भी पक्षी हैं जो कि शिकारी हैं, उन उनके नाम के आगे भी आमतौर पर टाइटोनिडे या फिर स्ट्रीगिडे परिवार में ये विभाजित होते हैं, दो परिवारों में, और ये सारे के सारे शिकारी पक्षी गिने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्रिटिकम एस्टिवमा यानी कि किसका वैज्ञानिक नाम है? क्वेश्चन में यहाँ पे रिक्त स्थान दिया हुआ है, ब्लैंक्स है, तो उसको आपको फिल इन करना है। बंदर, आम, गेहूं या फिर मानव। तो ट्रिटिकम एस्टिवमा कई बार आप लोग देखे होंगे कितना इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है क्योंकि कई बार रिपीट हुआ है। ये है आपका गेहूं का, गेहूं का वैज्ञानिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवमा। बाकी देखते हैं, आम का है मैंगीफेरा इंडिका। बंदर जो नई दुनिया के बंदर हैं और पुरानी दुनिया, इन दोनों का अलग अलग नाम रखा गया है। नई दुनिया के बंदर हैं प्लेटिरहिनी और पुरानी दुनिया के जो बंदर हैं वो हैं सोपिए सोपिथेसिडे। इन परिवारों में विभाजित किया गया है और मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम है वो होमो सेपियंस है। आगे देखते हैं, हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? Hansen, Robert Koch, Enrico Fermi या फिर रेने लैनेक ने।
इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर होगा, हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? वो थे C option Robert Koch. Robert Koch ने हैजा के रोगाणुओं की खोज की थी। चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। थर्टी क्वेश्चन हैं, लेकिन इसमें जितने ऑप्शंस बताए गए हैं उन सभी को लेकर के अगर जो हम लोग मान लें तो हम लोग हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस को इस समय सॉल्व कर चुके हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।